जिस दिन बच्चों की छुट्टी होती है, घर में इतना ज़्यादा काम हो जाता है, पूरा दिन काम करते करते निकल जाता है। सर्दियों के टाइम में तो वैसे भी दिन का पता ही नहीं चलता है और उस पर भी इतने सारे काम, हम लोग की तो हालत टाइट हो जाती है बिल्कुल। अब ऐसे में क्या बनाया जाए तो भैया झटपट से बनाने के लिए यहाँ पर मुझे सामने दिखा टमाटर आलू की सब्ज़ी और बथुए के पराठे। तो मैंने सोचा चलो अब खाना क्या बनाऊँगी, तो ये भी खाना ही हुआ, तो चलो आज बना लेते हैं टमाटर आलू की बढ़िया सी सब्ज़ी, क्योंकि सर्दियों में अगर टमाटर आलू की सब्ज़ी और बथुए के पराठे नहीं खाए तो कुछ भी नहीं खाया। तो यहाँ पर देखिए मैंने ना तैयारी लगानी शुरू कर दी है। आलू मैंने बॉईल कर के रख दिए थे कि ताकि वो अच्छे से ठंडे हो जाए। और यहाँ पर कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल ऐड कर दिया है। ये रहे उबले हुए आलू, आटा मैंने छान के रख लिया है और ये रहे टमाटर। अब भाई टमाटर आलू बनाना है तो टमाटर आलू के लिए टमाटर तो चाहिए ही है। तो चलिए फटाफट से टमाटर कट कर लेती हूँ। और ये जो सब्ज़ी होती है ना टमाटर आलू की, जितनी सिंपल बनती है उतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। मतलब इस सब्ज़ी के आगे पनीर, राजमा, छोले, हर चीज़ बेकार है। इतनी टेस्टी लगती है टमाटर आलू की ये वाली सब्ज़ी। इसको काफ़ी लोग टमाटर आलू का झोल भी बोलते हैं। तो मुझे लगा कि चलो ये झटपट से बन जाएगी, अब कोई और सब्जी बनाइए तो मसाला पीसिए, लहसुन प्याज काटिए, ढेरों काम हो जाती। तो फिर आज यही बना रही हूँ मैं लंच में और यही हमारा ब्रेकफास्ट भी है। टमाटर कट कर लिए हैं, टमाटर के साथ में दो हरी मिर्च भी कट कर ली है। आलू बॉयल करके रखे थे तो आलू को भी कट कर ले रही हूँ और इधर तेल गर्म होने के लिए तो रख ही दिया है मैंने। अच्छा हाँ, सरसों के तेल में सब्जी जितनी स्वादिष्ट बनती है ना, पराठे भी सरसों के तेल के उतने ही स्वादिष्ट होते हैं और फ़ायदेमंद होते हैं। अगर आप लोग सर्दियों में सरसों के तेल के पराठे खाते हैं ना तो आपको बहुत ही फ़ायदा करेंगे, क्योंकि रिफाइंड वगैरह ये सारी चीज़ें बहुत ही नुकसान करती हैं। तो भाई लंच की, लंच बनाने की तैयारी हो गई है और मैंने टमाटर वगैरह कट किए थे तो थोड़ा सा कूड़ा वगैरह है हटा दूँ। अब यहाँ पर देखिए तेल गरम हो गया है तो इसमें मैंने हींग थोड़ा ज़्यादा सा ऐड किया है, जीरा ऐड कर दिया है थोड़ा ज़्यादा सा, हल्दी ऐड कर दिया है। अच्छा, टमाटर आलू की ये वाली जो सब्ज़ी है ना, इसमें मैं सिर्फ हल्दी, लाल मिर्च ऐड करती हूँ, नमक ऐड करती हूँ और कोई भी मसाला ऐड नहीं करती हूँ। बिना मसालों की ही इतनी स्वादिष्ट बनती है कि आप ना कटोरी भर भर के खाएंगे अगर इस तरह से बनाएंगे तो। यहाँ पर देखिए टमाटर को जल्दी गलाने के लिए मैंने साथ ही साथ में नमक भी ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से चला लेंगे और थोड़ी देर के लिए इसको कवर करके छोड़ देंगे। और थोड़ा सा लाल मिर्च भी मैंने ऐड कर दिया है। अब भाई थोड़ा सा सब्जी को चटपटा बनाने के लिए हरी मिर्च और लाल मिर्च का यूज़ करना ही पड़ता है। बाकी मैंने धनिया पाउडर और गरम मसाला कुछ भी नहीं ऐड किया हुआ है।
तो यहाँ पर देखिए टमाटर अच्छे से गलाने के लिए इनको कवर कर देंगे और बस दो मिनट बाद देखिए टमाटर बहुत अच्छे से गल जाएँगे और इनका ना मैं इनको अभी और अच्छे से गलाऊँगी। सर्दियों में तो टमाटर वैसे भी एकदम बढ़िया से सॉफ्ट से आते हैं, देसी टमाटर आते हैं। अब ये देखिए इसका कलर और टेक्सचर कितना अच्छा लग रहा है, इतना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। बहुत ही ये वाली सब्ज़ी तो मेरी फेवरेट है और मेरे घर में भी सभी की फेवरेट है। तो देखिए इधर टमाटर गल रहे हैं, तब तक मैं यहाँ पर आटा लगा लेती हूँ। आटे में मैंने बथुआ उबाल कर ऐड कर दिया है, बथुआ उबाल कर उसको ठंडा करके फिर मैंने आटे में इसको ऐड कर दिया है और थोड़ा सा इसमें ऐड करूँगी हींग और नमक ऐड करूँगी, क्योंकि भाई bathuyekaparatha हैं तो हींग का तो बढ़िया वाला फ्लेवर आना ही चाहिए और नमक इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि फीकापन ना लगे। और इसको बथुए को मिक्सी से ग्राइंड करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप इसको आटे में मिला के और हाथों से ही इस तरह से मैश कर लीजिए, बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है और बढ़िया सा एकदम ग्राइंड हो जाता है। मतलब जैसे हमको मिक्सी में ग्राइंड करना पड़ता है ना, और आ, मिक्सी में ग्राइंड करेंगे तो ही वो एकदम पेस्ट उसमें आएगा, लेकिन आप इसको आटे में ऐसे मिला दीजिए तो बढ़िया वाला एकदम तैयार हो जाएगा डो। तो साथ ही साथ मैंने थोड़ा सा सरसों का तेल ऐड कर दिया है इसमें, इससे ना थोड़ा सोंधापन आ जाएगा पराठों में, पराठे भी एकदम बढ़िया वाले क्रंची और करारे बने। बेटे की तो विंटर वेकेशन हो गई हैं, तो अब पूरा दिन यही रहता है क्या बनना है क्या बनना है। और सर्दियों में तो भाई इतनी सारी हरी सब्जियां आती हैं, इतनी तरह तरह की सब्जियां आती हैं, तो कुछ ना कुछ तो बनता ही रहता है। तो मैंने सोचा चलो आज ये बना लेती हूँ, फिर शाम में कुछ और बना लूँगी। तो देखिए डो भी मैंने लगा दिया है और थोड़ा जल्दी जल्दी हो रही है मुझको, क्योंकि ऑलरेडी घर के इतने सारे काम के चक्कर में मैं लेट हो गई हूँ और इन लोगों को भूख भी लगी है, तो थोड़ा जल्दबाजी भी है मुझको। ये लोग बैठे वेट कर रहे हैं कि जल्दी से खाना बने और प्लेट लगे। तो ये देखिए टमाटर एकदम बढ़िया सा बिल्कुल हो गया है, गल गया है और इसको थोड़ा सा स्पून से इस तरह से मैश कर लेंगे और अच्छे से, और इसमें जो आलू काट के रखे थे उबाल कर इनको ऐड कर देंगे। जब भी आप टमाटर आलू की सब्ज़ी बनाए ना तो एक बार उबाल कर आलू ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और ना कच्चे आलू के टमाटर आलू तो मुझे तो नहीं पसंद आते हैं, हालांकि वो भी अच्छे बनते हैं, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं। चलिए इनको अच्छे से आलू को भी टमाटर के साथ भी भून लेंगे और जैसे ही भुन जाएंगे आलू तो इसमें हम ऐड कर देंगे पानी। अच्छा अब देखिए पानी का ये रहता है कि भाई इसको एक तरह से टमाटर आलू का झोल बोलते हैं और टमाटर आलू तो भाई थोड़े रसेदार ही अच्छे लगते हैं, तो इसके इसके लिए इसमें पानी थोड़ा ठीक ठाक मिलाइएगा। और सब्ज़ी हमारी बिल्कुल बढ़िया वाली बनकर तैयार हो गई है। और यहाँ पर देखिए मैं पराठे बनाने की भी तैयारी लगा ले रही हूँ, क्योंकि <laughs> मैंने बताया ना ये लोग बैठे हैं वेट कर रहे हैं खाने का, सबको भूख लगी है, मुझे भी लगी है, पर बस ये है कि इन लोगों को खिला के उसके बाद ही मैं खाऊंगी। बिल्कुल बढ़िया एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी में सब्जी बनी है हमारी, इतनी बढ़िया बनी हुई है। अभी मैं आपको बैक कैमरे से दिखाती हूँ।
देखिए सब्ज़ी बन गई है तो सब्ज़ी में मैंने हरा धनिया भी ऐड कर दिया है और टमाटर आलू की सब्ज़ी में हरा धनिया अगर ना होना तो फिर मज़े ही नहीं है। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। धनिया से तो वैसे भी सब्ज़ी में जान आ जाती है। चलिए, यहाँ पर सब्ज़ी बन गई है और देखिए, <laughs> मैं आपको दिखा रही थी, बिल्कुल बढ़िया वाली परफेक्ट टमाटर आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। पहले मैं दीदी लोगों के साथ में रहती थी ना तो वहाँ पर जब भी बनाती थी तो उनके बच्चों को बहुत पसंद आती थी तो मैं ज़रूर देती थी, पर यहाँ तो बिल्कुल अकेले हूँ तो जो भी बनाना होता है खुद से खाना होता है। बड़ा मिस करती हूँ और बहुत याद भी आती है और मैं भी ना दो तीन दिन पहले दीदी के पास गई भी थी, पर मैंने वीडियो नहीं शूट किया हुआ था। यही शायद मुझसे गलती हो गई, मैंने ध्यान नहीं दिया, बातों में लग गई थी तो मैंने वीडियो नहीं शूट किया, दीदी लोगों के पास गई थी, बड़ा अच्छा लगता है। मैं जब से आई हूँ यहाँ पर तो कई बार दीदी लोगों के पास जा चुकी हूँ, पर वीडियो एक बार भी नहीं बनाया मैंने। तो देखिए यहाँ पर सब्ज़ी बन गई है और मैंने यहाँ पर फटाफट से पराठे भी बनाना शुरू कर दिया है। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर गाय के लिए पराठा बनाया हुआ है, क्योंकि जब भी पहली रोटी या पराठा बनता है तो गाय के लिए ही बनता है। और यहाँ पर उसके बाद में मैंने स्क्वायर शेप पे ही पराठे बनाए हुए हैं, इनको बोलते हैं लेयर वाले पराठे, बड़े अच्छे लगते हैं। मुझे ना ट्रायंगल शेप के पराठे कम पसंद आते हैं, स्वाद वही होता है लेकिन मुझे कम पसंद आते, पता नहीं क्यों मुझे ये पराठे ज़्यादा भाते हैं। तो मैं इन्हीं पराठों को मोस्टली बनाती हूँ, मोस्टली यही पराठे ही बनते हैं मेरे घर में। और सरसों के तेल में बना रही हूँ। सरसों के तेल को मैंने पकाया नहीं है क्योंकि ऑलरेडी पराठे में लगने के बाद में, तवे में पड़ने के बाद में ये पक जाएगा अच्छे से, इसमें कच्चापन बिल्कुल भी नहीं रहता है। और सरसों का तेल तो कच्चा भी खाया जाता है, बड़े फ़ायदे होते हैं सरसों के तेल के, और सर्दियों में तो इसको ज़रूर खाना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए पराठे हमारे बनते जा रहे हैं गर्मा गर्म और एकदम करारे करारे पराठे बन रहे हैं। सर्दियों में तो तरह तरह के पराठे बनते हैं, मिक्स वेज पराठे बनते हैं, बथुए के पराठे बनते हैं, पालक के पराठे बनते हैं, मूली गोभी के पराठे बनते हैं, हर चीज़ के पराठे बनते हैं, बड़े स्वादिष्ट लगते हैं। और ये देखिए कितने बढ़िया एकदम पराठे, देखिए मैं इनको दबा दबा के स्पैचुला से सेक रही हूँ, बड़े अच्छे पराठे सिक रहे हैं क्योंकि इसमें मैंने सरसों का तेल ऐड कर दिया था ना, तो ये काफ़ी ज़्यादा क्रंची भी होते जा रहे हैं, जिनको खाने में और भी ज़्यादा मज़े आने वाले हैं। तो ये देखिए हमारी पराठे भी बनकर तैयार हो गए। ये रही टमाटर आलू की टेस्टी सब्ज़ी, और देखिए बिना मसालों के बनी हुई है, इतना सुंदर इसका कलर आया है और इतनी टेस्टी लग रही है कि क्या ही बताऊं आप लोगों को। चलिए लगा लेती हूँ प्लेट, लेकिन हाँ सबसे पहले जो प्लेट लगी है ये लगी है मेरे लल्ला की, मेरे लड्डू गोपाल की, क्योंकि बिना लहसुन प्याज का खाना है, सबसे पहले उन्हीं का भोग निकला है। उनको भोग देने के बाद में ही ये कमरे में बच्चों के पास में जाएगी, इनके पास में जाएगी। और आप लोगों को अगर आज की विंटर स्पेशल बथुए के पराठे सब्ज़ी पसंद आया हो ना तो लाइक ज़रूर कर दीजिए।